खान पान पे प्रतिबंध आप नहीं लगा सकते हैं। अब अब सुने ना कि हम एक मीडिया चैनल पे सुन रहे थे कि एक शराब माफिया विधायक को जान मारने की धमकी दे रहा है कि एसपी को कंप्लेन करते हैं और वो एसपी करते हैं क्या कि भाई उनका नाम में डाल देते हैं मर्डर केस में वो विधायक जी का, ये दौड़े भागे मुख्यमंत्री जी के पास पहुंचते हैं, मुख्यमंत्री जी उसको फिर हटाते हैं जबकि वो एसपी साहब का तबादला वहां से हो गया। और वो कहता है कि भाई पच्चीस, हम तो पचास करोड़ रुपया देते हैं मुख इनको, मैं एसपी को, आप क्या बिगाड़ लीजिएगा। ये पैरेलल इकोनॉमी खड़ी हो चुकी है, बीस हज़ार करोड़ ही नहीं पचास हज़ार करोड़ का। एक आंसू पोंछने भी आप नहीं जा रहे हैं। क्या किए थे आदरणीय तेजस्वी जी से भी आप लोग पूछिए कि कल तक जब विपक्ष में थे तो वो छप गोपालगंज में जो कांड हुआ था उसमें वो क्या करने चले गए थे? टीम भेजे थे, विधानसभा प्रतिनिधि मंडल भेजे थे। आज कोकड़ा खा गया क्या? आज वो टीम कहाँ चले गए? सारे विधायक समुद्र पार हो गए कि ये चांदी के पलने पे पले हैं, इनको देश दुनिया से क्या मतलब। आदरणीय लालू जी के पुत्र हैं, बस इतना ही है, इनमें गुण लालू जी का कुछ भी नहीं आया है। बताइए साहब, हेलीकॉप्टर से लेकर ड्रोन से लेकर दुनिया जहान सब लगा दिए, पाँच सौ करोड़ रुपया खर्च हो रहा है और रिजल्ट क्या है? जीरो बटा सन्नाटा, जीरो बटा सन्नाटा। क्या आज जो मौतें हुई हैं जहरीली शराब से, ये जहरीली शराब आ कहाँ से रही है? शासन तंत्र पे ठिकरा फोड़ना, पुलिस तंत्र पे ठिकरा फोड़ना, ये बहुत गैर जिम्मेदाराना बयान है। ये नहीं कह सकते हैं इनकी फेल्योर है, ये निजी तौर पे सरकार की फेल्योर है। पुलिस क्या करे जी? पुलिस दसानन बन जाए क्या? दस हाथ पांव बना ले पुलिस? योगी जी का मॉडल नहीं समझ में आ रहा है। शराब आ जाएगा बिहार में, अगर सरकार चाह लेगी तो एक पत्ता नहीं हिलेगा साहब, शराब आ जाएगा। और नहीं होता है तो छः महीना के लिए शासन छोड़ के देखे, देखिए ना हाथ में कि कैसे होता है शराब। शराब क्या, दूध भी आना अगर हम बंद करा दें वो भी नहीं आएगा अगर चाह गए तो। ये शराबबंदी अगर सफल नहीं हो रहा है तो इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ सरकार जिम्मेदार है। बिहार में पूरी तरह से प्रशासनिक ढांचा फेल हो चुका है। ताकि अगर प्रशासनिक ढांचा सुदृढ़ होता तो ये ये किसके ऊपर जाता है? जो कमांडर होता है। कमांडर माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी हैं।
छपरा में जहरीली शराब पीने से लगभग सत्तर लोगों से ज़्यादा की मौत हो चुकी है, पर अभी भी बिहार के मुखिया यही कह रहे हैं कि जो पिएगा वो मरेगा ही। असंवेदनशील भाषा का प्रयोग कर रहे हैं और सदन में भी कहते हैं कि हम क्यों कंपनसेशन दें जबकि बिहार में शराबबंदी है। इन्हीं सब मसलों पर बात करेंगे। हमारे साथ में अमित सिंह हैं जो कि आरसीपी सिंह के करीबी रहे हैं और बहुत लंबे समय से जनता दल यू के साथ रहे हैं, आरसीपी गुट के अभी करीबी हैं और इन्हीं सब मसलों पर बात करेंगे। अमित जी, ये बताइए कि शराबबंदी अगर बिहार में सफल नहीं हो रहा है तो इसके पीछे आप जिम्मेदार किसे मानते हैं?
देखिए, शराबबंदी अगर सफल नहीं हो रहा है तो इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ सरकार जिम्मेदार है। इसलिए जिम्मेवार सरकार है कि शराबबंदी कानून लाए, बहुत अच्छी बात है, कानून आपने लाया, लेकिन उस कानून का अनुपालन कराना किसकी जवाबदेही है?
क्योंकि शासन प्रशासन सारे आपके थे, जितना भी तंत्र है सरकारी तंत्र वो आपका था। तो आप अगर कोई भी कानून लाते हैं या देश में संविधान में कोई संशोधन करके भी कानून लाया जाता है तो उसका अनुपालन कराने के लिए ही ना प्रशासनिक व्यवस्था बनी है, जो प्रशासनिक ढांचा है। तो यानी बिहार में पूरी तरह से प्रशासनिक ढांचा फेल हो चुका है। ताकि अगर प्रशासनिक ढांचा सुदृढ़ होता तो ये ये किसके ऊपर जाता है? जो कमांडर होता है। कमांडर माननीय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी हैं। तो जब आदरणीय नीतीश कुमार जी इस कानून को लाए थे तो जो आज दम्भ भर रहे हैं कि भाई सब लोगों ने कहा, आप लोगों ने भी कहा तो क्या हुआ? भाई सही बात है, सब लोगों ने कहा, लेकिन आपने उसका अनुपालन ठीक ढंग से क्यों नहीं कराया? तो पूरी की पूरी तौर तौर तरीके से सरकार जिम्मेवार है, माननीय मुख्यमंत्री जी जिम्मेवार है।
आप लंबे समय से पार्टी के साथ रहे, जनता दल यू के साथ, कौन सा ऐसा खामी है जिसकी वजह से लागू नहीं हो पा रहा है इधर ग्राउंड लेवल पे?
देखिए, खामी ये है ना कि जैसे अब शराबबंदी जो यहाँ लागू हुआ तो उसके लिए जो पॉलिसी बनानी चाहिए थी, देखिए खान पान पे प्रतिबंध आप नहीं लगा सकते हैं। अब अब सुने ना कि हम एक मीडिया चैनल पे सुन रहे थे कि एक शराब माफिया विधायक को जान मारने की धमकी दे रहा है कि एसपी को कंप्लेन करते हैं और वो एसपी करते हैं क्या कि भाई उनका नाम में डाल देते हैं मर्डर केस में वो विधायक जी का, ये दौड़े भागे मुख्यमंत्री जी के पास पहुंचते हैं, मुख्यमंत्री जी उसको फिर हटाते हैं जबकि वो एसपी साहब का तबादला वहां से हो गया। और वो कहता है कि भाई पच्चीस, हम तो पचास करोड़ रुपया देते हैं मुख इनको, एसपी को, आप क्या बिगाड़ लीजिएगा। तो ये जो यहाँ खामी हुआ ना कि पुलिस, एक तो बिहार में अपराध और अन्य काम, जैसे पुलिस थाना, एक पुलिस थाने के पास पेट्रोलिंग की जिम्मेवारी है, एक पुलिस थाने के पास लॉ एंड ऑर्डर बनाए रखने की भी जिम्मेवारी है, केस का अनुसंधान करने का भी जिम्मेवारी है, और ये एक नया टास्क उसको दे दिया गया शराबबंदी। तो जब इंफ्रास्ट्रक्चर आपके पास था ही नहीं, आप उसके लिए डेडिकेटेड फोर्स बना देते, डेडिकेटेड यूनिट बना देते, शराबबंदी को अलग, एक शराबबंदी के चलते आज पूरा का पूरा तंत्र जो है ना वो शराब के पीछे लगा हुआ है। और जो कानून व्यवस्था देख रहे हैं ना, आए दिन क्या हत्या की स्थिति है, हर चीज में इजाफा हो रहा है।
आपने एक बड़ी बात कह दी कि एक शराब माफिया विधायक को धमकी देता है।
हाँ, धमकी धमकी दिया। हम कल एक न्यूज चैनल पे सुन रहे थे, कल एक बिहार के वरिष्ठ पत्रकार हैं वो, कल उनका सुन रहे थे कार्यक्रम में, हम भी दांत तले उंगली दबा लिए कि भाई यह क्या है, यानी कितना मनोबल ये हो। वो बोले कि माननीय मुख्यमंत्री जी में ना ही हिम्मत है और ना ही वो प्रयास करेंगे, इसलिए कि उनकी मजबूरी भी है, लाचारी भी है। ये पैरेलल इकोनॉमी खड़ी हो चुकी है, बीस हज़ार करोड़ ही नहीं पचास हज़ार करोड़ का। भाई अभी तो नेता प्रतिपक्ष जो पूर्व में थे, अभी जो सरकार में माननीय उप मुख्यमंत्री जी हैं, तो वो तो सैकड़ों ट्वीट न किए थे जी कि बीस हज़ार करोड़ का है, पचास हज़ार करोड़ का है, तो कैसे ही लोग बंद करेंगे?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो जब पचास पचास हज़ार करोड़ का बिस्किट आना प्रारंभ हो रहा है तो कोई बंद करेगा क्या इसको? नहीं करेगा।
भाजपा को कैसे देख रहे हैं? भाजपा भी सदन में एग्रेसिव मोड में आ चुकी है। मुख्यमंत्री कहते हैं कि आप भी तो साथ में थे ही,
तो गलत, जैसे देखिए मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं कि आप भी तो साथ में थे, ये बिल्कुल सही बात है ना कि आप भी तो साथ में थे, ये सब लोग साथ था, आज भी साथ हैं, आगे भी आपके इस निर्णय के साथ रहेंगे। लेकिन यह कौन जानता था कि आप सिर्फ कानून के नाम पे लोगों की हत्या होती जाएगी।
ये मुख्यमंत्री थोड़ी करवा रहे हैं।
तो मुख्यमंत्री नहीं करा रहे हैं तो अप्रत्यक्ष रूप में हम मुख्यमंत्री जी नहीं करा रहे हैं, लेकिन उनका तंत्र, शासन तंत्र फेल हुआ है, तभी तो आज इतने लोग मर रहे हैं और असंवेदनशील बयान देते हैं। एक आंसू पोंछने भी आप नहीं जा रहे हैं। क्या किए थे? आदरणीय तेजस्वी जी से भी आप लोग पूछिए कि कल तक जब विपक्ष में थे तो वो छप गोपालगंज में जो कांड हुआ था उसमें वो क्या करने चले गए थे?
हम्म हम्म
टीम भेजे थे, विधानसभा प्रतिनिधि मंडल भेजे थे। आज कोकड़ा खा गया क्या? आज वो टीम कहाँ चले गए?
अच्छा,
सारे विधायक समुद्र पार हो गए।
कटिहार मामले पर बोल रहे हैं।
कट, अरे कटिहार मामला हो बॉस या अभी जो सिवान में हुआ, कटिहार मामला में तो यादव समुदाय के ही लोग थे, और सिवान में जो हुआ, मढ़ौरा में हुआ, सारण में हुआ, गरखा में हुआ, मसर, मसरख में हुआ, तो इन सब जगहों पे बताइए सारण के ही रहने वाले न हैं तेजस्वी यादव जी।
हम्म
यानी सही में लोग कहता है कि ये चांदी के पलने पे पले हैं, इनको देश दुनिया से क्या मतलब। आदरणीय लालू जी के पुत्र हैं, बस इतना ही है, इनमें गुण लालू जी का कुछ भी नहीं आया है। बताइए साहब, कल तक गला फाड़ते थे विधानसभा में, चीफ सेक्रेटरी और डीजीपी जाते थे शराब के बोतल खोजने, हैं? और आज क्या हो रहा है? कहाँ से शराब आ रही है? ठीक है, शराबबंदी कानून बहुत अच्छा कानून है, लेकिन कहाँ से आ रहा है? फिर ये आ कहाँ से रहा है? सिर्फ आप कह देंगे कि पियोगे तो मरोगे। माने हवाई जहाज पे हम हवाई जहाज पे सब लोग चढ़ता है ना, उड़ने ही के लिए बनाया गया है ना। अब हवाई जहाज का एटीसी अच्छा ना हो, या माने एयर ट्रैफिक कंट्रोल का सिस्टम अच्छा ना हो, रनवे अच्छा ना हो, और वो रोज क्रैश कर जाए, तो सरकार अब यही कहेगी कि हवाई जहाज पे चढ़ोगे तो मरोगे। ये कोई मतलब है जी कि हवाई जहाज पे माने ठीक है, कोई भी कानून है तो उसका अनुपालन कराया जाता है ना।
हम्म
देश में हत्या के लिए कानून है, बलात्कार के लिए कानून है, दंगा के लिए कानून है, हर चीज़ के लिए कानून है। वैसे ही शराबबंदी के लिए आपने लाया, स्वागत योग्य कदम था, लेकिन ये क्या है?
काम भी तो कर रहे हैं मुख्यमंत्री, स्पेशल किस्म का कुत्ता लाए, हेलीकॉप्टर से खोजवाए, ड्रोन से खोजवाए, बहुत सारा शिक्षकों को लगा दिए शराबबंदी खोजने के लिए।
हम्म हम्म नहीं नहीं, वो सब कर्म करवा दिए, हेलीकॉप्टर से लेके ड्रोन से लेके दुनिया जहान सब लगा दिए, 500 करोड़ रुपया खर्च हो रहा है, और रिजल्ट क्या है? जीरो बटा सन्नाटा, जीरो बटा सन्नाटा।
हम्म
क्या आज जो मौतें हुई हैं जहरीली शराब से, ये जहरीली शराब आ कहाँ से रही है, कैसे आ जा रहा है आपका कुत?
वो तो वो तो ये तर्क दे रहे हैं कि बिहार में थोड़ी होता है, जहाँ जहाँ बीजेपी शासित प्रदेश है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और भी बाकी जगह, वहाँ भी ज्यादा मात्रा में जहरीली शराब से मौत होती है।
हम्म हम्म मौत होती है। आ यहाँ क्या हुआ? तो वहाँ के भी चीफ मिनिस्टर का कभी ऐसा संवेदनशील बयान सुने थे क्या कि कह दें कि अरे पियोगे तो मरोगे? ये कौन नहीं जानता है माननीय मुख्यमंत्री जी के पिएंगे जहरीली शराब, कोई पिएगा तो मरेगा, लेकिन ये आएगा कहाँ से, ये आया क्यों?
कैसे आया? जागरूकता क्यों नहीं फैला है? कल कई मीडिया चैनलों पे लगातार तो दिख रहा है कि लोग कहता है कि भाई कौन बोलेगा उसके डर से, बताएं इनको, पब्लिक बताए। इनका तंत्र सिर्फ वेतन लेने के लिए बैठा हुआ है। हकीकत में शासन तंत्र पे ठिकरा फोड़ना, पुलिस तंत्र पे ठिकरा फोड़ना, ये बहुत गैर जिम्मेदाराना बयान है। ये नहीं कह सकते हैं इनकी फेलियर है, ये निजी तौर पे सरकार की फेलियर है। पुलिस क्या करे जी? पुलिस दसानन बन जाए क्या? दस हाथ पांव बना ले पुलिस? सरकार प्रशासन क्या करे? एक ही वही काम है, हत्या, चोर, लूट, डकैती, अपहरण हो रहा है उसको नहीं करे, ऑर्गेनाइज क्राइम को नहीं देखे। एसपी के पास यही काम बच गया है। अब एसपी को तो चौकीदार बना दिए, इनके चौकीदार न मर गए, इससे भी शर्म की बात होगी। और सस्पेंड कर रहे हैं, क्या सस्पेंड कर रहे हैं? अगर दोषी है तो उसको चिन्हित कीजिए और जो इसमें दोषी है उसको फांसी पर लटकाइए। इसमें क्या देरी है? योगी जी का मॉडल नहीं समझ में आ रहा है। शराब आ जाएगा बिहार में, अगर सरकार चाह लेगी तो एक पत्ता नहीं हिलेगा साहब, और शराब आ जाएगा। और नहीं होता है तो छह महीना के लिए शासन छोड़ के देखे, देखिए ना हाथ में कि कैसे होता है शराब। शराब क्या, दूध भी आना अगर हम बंद करा दें वो भी नहीं आएगा अगर चाह गए तो।
यानी कि सरकार के मर्जी से बिहार में शराब बन रहा है।
बिल्कुल सरकार की नाकामी है, सरकार चीर निद्रा में सोई हुई है। सिर्फ एयर एयर कंडीशन चैम्बर में हेलीकॉप्टर से दौरा कर लेने से होता है, ऐसे थोड़े ना चलती है सरकार। एकदम बिल्कुल सरासर गलत बात है। बख्श ना दीजिए बिहार को। क्यों बिहार के बहनों का कलाई सुनी कर रहे हैं आप, मांग का सिंदूर पोछवाने का काम कर रहे हैं आप? सोचिए तो तनिक कि जिन जिन घरों में ये मातम का ये चला है, उस परिवार पे क्या बीतेगी, उन विधवाओं पे क्या बीतेगी, उन बहनों पे क्या बीतेगा, उन छोटे नौनिहाल बच्चों पे क्या बीतेगा जिसके सिर से पिता का साया उठ गया। और ये कहते हैं कि मुआवजा भी नहीं देंगे, तो इसके पूर्व कैसे मुआवजा दिए थे? इनकी झूठ तो वहीं पकड़ी गई।
पूर्व में मुआवजा दिए।
पूर्व में मुआवजा दिए हैं, ये इसका प्रमाण आया है, हम देखे हैं मीडिया चैनल पे, और आज कह रहे हैं कि मुआवजा नहीं देंगे।
हम्म हम्म
अच्छी बात है, एक तरह का पैरामीटर रखिए ना कि रात को सोइएगा और सुबह जागिएगा और जो आपके जो चाटुकार लोग हैं कान में भर दिए और टेप रिकॉर्डर ऐसा बच जाइएगा और लगिएगा चिल्लाने।
कौन चाटुकार है?
चाटुकार जो उनके वैसे वैसे हैं जिसका अपना पांच गो वोट नहीं है, पांच वोट नहीं है। और नहीं तो आरसीपी सिंह जी जब तक थे तब तक इस बिहार में देखते थे ना कि क्या होता था। 2005 से 10 का बिहार स्वर्णिम काल याद कीजिए, और आरसीपी सिंह जी के हटते इनकी कितनी छीछा लेदर हो गई, समझ में आ रहा है कहाँ चले गए।
अच्छा ये बताइए, सर्वदलीय बैठक की मांग चल रही है कि सभी पार्टी को मिलकर बैठ करके इस पर सोचना चाहिए, पुनर्विचार करना चाहिए।
देखिए मुख्यमंत्री जी छटपटाहट में हैं। कल क्या बोले कि मुआवजा दिलवाना चाहते हो तो इसका मतलब शराबबंदी खोल दें। अरे खोलने के लिए तो ये खुद व्यग्र हैं, लेकिन ये करें क्या? ये तो ये तो बताएं ना कि कल एक न्यूज़ चैनल पे जो हम देखे, ऊपर पत्रकार बहुत महत्वपूर्ण बात बताए, बड़ी गंभीर, कि इनकी हिम्मत नहीं है कि खोल सकते हैं। ये पचास हजार करोड़ का पैरेलल इकोनॉमी है, कौन हिम्मत जुटाएगा?
किनकी हिम्मत नहीं है?
सरकार की, मुख्यमंत्री जी की हिम्मत नहीं है। कल वो पत्रकार बता रहे थे कि हिम्मत नहीं, तब तो विधायक को धमका दे रहा है। एसपी को विधायक जी फोन करते हैं कि भाई मेरा हमारा नज़र के सामने ही से ट्रक के ट्रक जाता रही शराब, अरे वह ये करता नहीं। तो एसपी साहब जब विधायक जी यहाँ टहल रहे थे तो उनके आगे ला के स्कॉर्पियो लगाया, कहा कि विधायक गिरी कीजिए, ज़्यादा इधर उधर कीजिएगा तो जल्दी ऊपर जाने की। अब बताइए कौन कहेगा, कौन बताएगा कि शराब कहाँ है? ये सब कुछ नहीं होना है। बिहार के हित में अगर चाहते हैं या तो लीक प्रूफ प्लान बनाइए, ऐसा प्लान जिसमें तनिक भी देर न लगे, कोई एक बूंद शराब ना आए, किसी की मौत ना हो, चाहे वो किसी जाति धर्म संप्रदाय का हो, और नहीं तो ओपन कर दीजिए, बख्श दीजिए। ये लोग मानेंगे नहीं, इसका जनजागरण फैलाइए ना। अशिक्षा तो आपके यहाँ भरा पड़ा है, जब लोग शिक्षित नहीं हो रहे हैं तो उनको शिक्षित कीजिए, उनका जनजागरण फैलाइए। ये 500 करोड़ रुपया ये बिहार जैसा बीमारू प्रदेश, ये 500 करोड़ में न जाने कितना हॉस्पिटल और कितना क्या सुधर जाएगा। तो ये करते हैं। और पर्दा डालने के लिए कल देख रहे थे न्यूज कि भाई जबरन कहा जा रहा है कि कह गए ठंड से मर गए, ये कहिए पुलिस वाले दबाव दे रहे हैं कि ठंड से मर गए, क्या करे, काहे पुलिस वाले को बलि का बकरा बनाए हुए हैं?
हम्म, पुलिस वालों का जबरन कर कर रही है।
वो भी बेचारा नौकरी करने के लिए आया है ना, उनकी भी अंतरात्मा रो रही होगी अंदर से कि कैसे मुख्यमंत्री के चक्कर में पड़ गए हैं कि पाप दिन प्रतिदिन सिर पे लद रहा है। तो बकस दीजिए मुख्यमंत्री जी, चैन लेने दीजिए बिहार वासियों को, यही विनती है हमारी।
चलिए, तो ये अमित सिंह थे जो कि आरसीपी सिंह के बहुत ही करीबी हैं और लगातार लंबे समय तक जनता दल यू में रह चुके हैं। हालांकि अभी आरसीपी सिंह जनता दल यू से बाहर निकल गए, हट गए हैं साइड होते ही। और बिहार में शराबबंदी एक खेल है और ये खेल किसी को समझ में नहीं आ रहा है कि इस खेल को कैसे रोका जाए। बहरहाल बने रहे जनता जंक्शन के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।